दोस्तों आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि घर पर हम कैंची, चाकू और जो हमारा कद्दूकस होता है इसकी धार को तेज़ कैसे करें। आप ये कद्दूकस देख रहे हैं, यदि कई बार कीसते कीसते ये बिल्कुल ब्लंट हो जाता, कीसता नहीं ढंग से। तो आज मैं आपके साथ कुछ आसान tips एंड ट्रिक्स शेयर कर रही हूँ दोस्तों कि किस तरह से हम इन्हें घर पर बहुत आसान तरीके से शार्प करें। तो यहाँ मैंने रेजमाल पेपर लिया है, जिसे कि बहुत से लोग सैंड पेपर भी बोलते हैं। तो दोस्तों ये जो सैंड पेपर है, इस पूरे इस पेपर की कीमत मात्र 10 रुपये है। किसी भी हार्डवेयर शॉप में ये आपको आसानी से मिल जाएगा। आपने देखा होगा फर्नीचर की दुकान में भी ये मिलता है दोस्तों, क्योंकि ये घिसने में काम आता है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, जब ऐसा लगे आपको कि आपकी कैंची ठीक तरह से नहीं चल रही है और हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम कैंची की धार लगाने के लिए मार्केट में जाएँ, तो बस आप इस तरह से रेजमाल पेपर अपने घर पर ज़रूर रखें, बहुत यूज़फुल है। इस तरह से पतली पतली स्ट्रिप्स काटें। तो सैंड पेपर की जितनी ज़्यादा देर तक हम स्ट्रिप्स काटेंगे उससे हमारी जो कैंची की धार है वो बहुत ही शार्प होगी। तो दोस्तों ये था मेरा पहला तरीका। दूसरा तरीका है दोस्तों कांच की बॉटल, जो कि सभी के घर पर होती है। देखिए आप देख रहे होंगे जितनी बड़ी आपकी कैंची वैसी ही आप बॉटल लें। तो मेरी कैंची इतनी, ये जो कपड़े काटने वाली मेरी कैंची है दोस्तों, तो मैंने एक सॉस की बॉटल ली है और इसके ढक्कन को, ये जो इसका मुंह है, इसे मैं कैंची से ऐसा लग रहा है जैसे काट रही हूँ। ये देखिए जैसे हम कपड़ा काटते हैं दोस्तों, बस इसी तरह से हमें कांच पर इस कैंची को चलाना, इससे भी बहुत तेज़ी से धार होती है। ये मैं खुद भी हमेशा इस उपाय को करती हूँ जब मेरी कैंची नहीं चलती है। तो अब मैं अगली tips आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों, एल्यूमिनियम फॉइल, जिसमें कि हम खाना रखते हैं दोस्तों, रोटी पराठा जब हम पैक करके ले जाते हैं या सब्जियां, तो एल्यूमिनियम फॉइल का ही यूज़ करते हैं। तो आप एल्यूमिनियम फॉइल को इस तरह से मैंने 5 से 6 बार फोल्ड कर लिया है ताकि थोड़ी सी मोटी हो जाए वो, और बस कैंची से इस तरह से काट रही हूँ। इससे भी आप देखेंगे दोस्तों बहुत ही तेज़ी हमारी जो कैंची की धार होती है वो तेज़ हो जाती है और चाकू की धार भी बिल्कुल ऐसे ही आप शार्प कर सकते हैं। ये पत्थर दोस्तों जिसको हम क्या प्यूमिक स्टोन बोलते हैं वो है। और ये जो ब्लैक कलर का पत्थर दिख रहा है दोस्तों, इसे मैंने हार्डवेयर शॉप से लिया है। बहुत ही दरदरा होता है, रफ होता है दोस्तों, और इसमें जब मैं अपने चाकू को घिसती हूँ दोस्तों तो तुरंत ही चाकू की धार तेज़ हो जाती है। ये पत्थर की कीमत है दोस्तों, ये 50 या 60 रुपये का आता है। इसे भी मैंने हार्डवेयर शॉप से लिया है, वहाँ बहुत आसानी से मिल जाता है। तो बस आपको क्या करना है, एक एक चम्मच पानी डालना है इस पत्थर पर और एक हाथ से चाकू को पकड़कर उसमें घीसना है, क्योंकि ये पत्थर बहुत ही रफ़ है, बहुत ही दरदरा है और इसमें जब हम नाइफ़ को घीसते हैं तो हमारे चाकू की धार बहुत ही तेज़ हो जाती है। बीच बीच में मैं एक एक चम्मच पानी इसमें डालती जा रही हूँ। परंतु मान लीजिए आप बोलते हैं कि आपको ये पत्थर नहीं मिलता है चाकू को शार्प करने वाला, तो ये 5 रुपये वाला पत्थर दोस्तों, जिसे कि हम हाथ पैर या एड़ी घिसने के लिए मार्केट से ख़रीदते हैं, प्यूमिक स्टोन, आप ये भी ले सकते हैं। बस इसमें भी मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ और चाकू को इस तरह से घिस रही हूँ। अब आप देख रहे हैं मेरी चाकू की धार जो है वो चमकने लगी है। ये देखिए अभी मैंने चाकू को वॉश नहीं किया, बस 2-1 बार इसे गीला कर रही हूँ। बिल्कुल शार्प हो गया है मेरा चाकू दोस्तों। आपको इसकी धार की चमक से समझ में आ रहा होगा। इसे आपको कम से कम 5 से 6 बार आप करें, बिल्कुल आपका चाकू जो है वो धारदार हो जाएगा। दवाई के जो पुराने पत्ते होते हैं दोस्तों, ये देखिए मेरी ये दवाई जो है वो एक्सपायरी हो चुकी है दोस्तों, ये पत्ता ऐसे ही पड़ा हुआ था। तो कई बार हम यदि उसके पत्ते को भी कैंची से इस तरह से पतला पतला काटें कि जितना ज़्यादा हम इसमें इसकी स्ट्रिप्स पे कैंची को चलाएंगे उतनी ही हमारे कैंची की धार तेज़ होगी। तो आप दवाई का पत्ता तो सभी के घर में होता है, जो भी आपके काम का नहीं हो, पुराना पत्ता हो जिसे आपको फेंकना हो, आप उसके पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं कैंची की धार को तेज करने। तो देखा ना दोस्तों कितना आसान तरीका है। अब सबसे स्पेशल तरीका जो मेरा है वो अब मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हमारी ये जो कीसनी है दोस्तों, जिसे हम ग्रेटर भी बोलते हैं और जिसे कद्दूकस भी कहा जाता है, ये आप मेरा कप देख रहे हैं, बहुत ही पुराना कप। जो भी आपके पास पुराना कप हो जो आपके काम का नहीं है, उसके जो ये पीछे का हिस्सा है दोस्तों, तो आप ऐसा करिए, ये देखिए जैसे मैं कीस रही हूँ, हम जैसे कि लौकी को कीसते हैं या खीरे को कीसते हैं, बस इसी तरह से इस कप के पीछे वाले हिस्से को इस ग्रेटर पर इस तरह से करना है जैसे हम इसे कीस रहे हैं। आप इस उपाय को ज़रूर करें दोस्तों, 7 से 8 बार बस इसी तरह से आपको कप के नीचे वाले हिस्से से ग्रेटर को के ऊपर रख कर उसे कीसना है। आप देखेंगे कि आपके कीसनी की, ग्रेटर की जो धार है वो बहुत ही तेज़ हो जाएगी, बहुत ही शार्प हो जाएगी। मुझे खुद को अंतर लगने लगा, बिल्कुल ऐसा लगा जैसे छूने से हाथ ना कट जाए। तो ये तरीका था दोस्तों। पुराना कप तो सबके घर में होता है, उसका पीछे वाला हिस्सा हमें लेना है दोस्तों। और इसी तरह दोस्तों मैं कई बार चाकू भी कर लेती हूँ, जो चाकू की धार है उसे भी मैं इस तरह से इसमें रगड़ती हूँ तो चाकू की धार भी तेज़ हो जाती है। तो दोस्तों ये चीज़ें तो सबके घर में रहती हैं और कप भी आप पुराना वाला लें जो ज़्यादा आपके काम का ना हो। तो इस तरह से आप चाकू की, कैंची की धार और ख़ासकर जो हमारा ग्रेटर है, कद्दूकस है, आप इसकी धार ज़रूर तेज़ करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपका जो ग्रेटर है, आपकी जो कीसनी है, उसकी धार तेज़ हुई या नहीं। आप कुछ भी अब इसमें कीस के देखें, आपको खुद को अंतर लगेगा। बहुत ही तेज़ी से हम लौकी, खीरा सभी कुछ इसमें कीस सकते हैं। बस इस तरह कांच के कप से हमें इसमें धार को तेज़ करना। तो ये तरीका था दोस्तों धार को तेज़ करने का।